दोस्तो आईए देखते बप्पा का आगमन वो भी अपने कॉलेज में फिलहाल तो बप्पा ने कैंपस में इंट्री कर ली थी और हम भी यहां से जाई रहे थे तब आचानक से दिखता है कि भाई बहुत सारे लोग नाच रहे बले जिसको नाचना आता हो या फिर किसको नाचना नाता हो कोई खुद नाच रहाता तो भाई कोई किसको लेकर नाच रहाता पिर तब आचनक पूरा कारेक्रम ठप हो जाता है अब क्या हुआ था किसको कुछ भी नहीं पता लेकि यह जो भी पता था बस उनी को पता था जो बजाने वाले थे अब पताने यह क्या कर रहे है और क्यों कर अब शुरू हो जाता है कुछ अनुका प्रदर्शन जिसे देखन के लिए काफी बीड जमी थी और यह कुछ एसाई प्रदर्शन था अब बारी थी पपा को उनके रूमर लेकर जाने की तो यहां पर अभी पपा को उठाया और अभी मिलते सीदा उनके रूमर जहां यहां पर हम जाने वालते दूसरे वाले रस्ते से जो रास्ता बनाया था स्टूड़न्स के लिए यहां पर हम बहुत जाते अभी पपा के रूम में और यह रहा हुए बपा को कुछ डेकोरेशन और यह रही वह रूम जहां पर पर रहने वाले दस दिन और यह रहे सभी में दपते के लिए